धरमशाला में पर्मनेंट डिफॉल्टर्स विद्यूद बोर्ड के 3.88 लाक रुपए के लंबिद बिलों की राशी दबा कर बैठे हैं जिन से वसूली के लिए बोर्ड ने निर्धारित प्रोसेस शुरू कर दिया है विद्यूद बोर्ड मंदल धरमशाला ने इस माह लंबिद बिल ना भरने के चलते 1398 डिफॉल्टर्स को नोटिस जारी किये थे जिन में से 756 के टेंपररी डिसकनेक्शन ओर्डर टी डी सी ओ जारी कर दिये गए हैं विद्यूद बोर्ड की और से लंबिद बिल की राशी वसूलने के लिए हर संभर प्रयास किये जा रहे हैं इस माह की बात करें तो भोगताओं के लंबित बिलों की 37.2 लाख रुपए की राशी लंबित थे जिस पर बोर्ड ने 1398 भोगताओं को नोटिस जारी किये जिसके बाद कुछ भोगताओं ने बिल जमा करवाई लेकिन कई भोगताओं ने नोटिस को नजर अंदास किया जिसके चलते 756 के टेंपरेडी डिसकनेक्शन ओर जारी किये गे विद्यूद बोर्ड की टीडी सीओ की कारवाई उपरांत 29.6 लाख रुपए के लंबित बिल जमा हो चुके हैं वहीं अब विद्यूद बोर्ड शेश राशी की उगाही को प्रियास रत हैं वहीं बात करें बारिश व तुफान की तो इसकी वज़ा से विद्यूद बोर्ड मंडल धरमशाला को पिछले 15 दिनों में 28 लाख रुपे की चपत लग चुकी है पिछले करीब 15 दिनों से खराब चल रहे मौसम की मार भी विद्यूद बोर्ड को पड़ी है मंडल धरमशाला के अंतरगत अब तक 28 लाख रुपे के नुकसान का आकलन किया जा चुका है जिसमें मंडल के अंतरगत चार ट्रांसफॉर्मक शतिक्रस्त हुए हैं पेड़ गिरने के चलते 15 एच्टी पोल और 12 एल्टी पोल को भी नुकसान पहुंचा है विद्यूद मंडल धरमशाला के वरेश्च अधिशाशी अभियनता विकास ठाकुर ने कहा कि नियमित रूप से बिल जमा ना करवाने वाले उभोगताओं के पास विद्यूद बोट का बिल के रूप में 3.88 लाक रुपे फसा है जिसके लिए आगामी प्रक्रिया जारी है इस माह लंबित बिलों के चलते 1398 उभोगताओं को नोटिस जारी किये गए जबकि 756 टीडी सीयो जारी किये गए लंबित 37.21 लाक रुपे के राशी के बिलों में से 39.6 लाक रुपे की रिकवरी की जा चुकी है पिछले 15 दिनों में बारिश और तुफान से विद्यूद बोर्ट को ट्रास्फॉर्मर पोल वर विद्यूद तारों के तूटने से 28 लाक रुपे के नुकसान का आकलन किया गया है पिछले 10-15 दिन से काफी तुफान और शाम की टाइम काफी तुफान आ रहा तो उसके वज़े से काफी पेड़ गयरा तुटके हमारी लाइन पे गिरे हैं जिसके वज़े से अभी पिछले 15 दिनों का अल्मस्ट हमारे पास 28 लाक का नुकसान हो गया है जिसमें की हमारे विविन ट्रांसवामर्स जो जहां भी ही पेड़ गिरने की वज़े से टूटे हैं वो 3-4 चार ट्रांसवामर्स के असपास हैं और हमारे 15 पोल H-T के डैमेज होई है और 12 पोल L-T के डैमेज होई है इसकेसमें और विभाग उसमें हमने कोशिष किया है कि घ्तनी जल्दी इसको रिस्टॉर किया जा सके तो इसको रिस्टॉर करने की कोशिश कीheet है लिखिए जो डिफाल्टर्स वाला प्रोसेस है एक इन कंटिनियूस प्रोसेस है क्योंकि जैसे जैसे बिलिंग होती जाती है तो रूटीन में हमारे पास जब बिलिंग पेड़ कम्प्लीट हो जाता है बीज से पचिस के आसपास तो उसके बाद फिर उसको जो नोटिस स्टैंड थी वो थी 37,21,000 वेक है जिसके गेंस्ट हमने 39,60,000 रिलाइस कर ली तक और हम कोशिश कर वे हैं जो बाकी के भी अमाउंट बजता है इसको रिलाइस करें और मेरी कंजूमर से एक अपील भी रहेगी कि जो भी आपका TDCU अमाउंट जो भी आपका कंजूमर जो ब अमाउंट भी और बड़े अमाउंट भी है तो हम इसलिए कंजूमर से यह भी करते हैं कि जो भी आपका अमाउंट अचा पर्मनेंट अचा टमप्रेरी माउंट है वो तैस में पर दें ताकि इन सारी कारवाई से बच सके हैं